Hello and welcome back to another episode of FLICKTIONARY. मैं Snigdha, hope you all are doing great and well. आज मैं आपके साथ जिस मूवी के बारे में बात करने वाली हूँ उस मूवी का नाम है Peninsula. It was the most anticipated movie of South Korea. अभी पंद्रह जुलाई को साउथ कोरिया में रिलीज़ हुआ है। ग्लोबली अभी इसको रिलीज़ नहीं किया गया है। इसे बनाया है Train to Busan one की मेकर्स ने, जो कि एक्चुअली बताया जा रहा है कि सिक्वल है Train to Busan की, जो दो हज़ार सोलह में आया था। अगर आपने देखा है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आपने नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, मैं आपको YouTube description box में इसका लिंक दे दूंगी, आप वहां जाके देख सकते हैं। ये कहानी एक पोस्ट एपोकैलिप्टिक ज़ॉम्बीज़ वर्ल्ड के बारे में है, जहाँ पे एक सोल्जर की स्टोरी दिखाया गया है कि कैसे वो अपने फैमिली मेम्बर्स को इस ज़ॉम्बी एपोकैलिप्स में खो चुका होता है PENINSULA पे। फिर वो वहाँ पे लौट के जाता है एक पर्पस को फुलफ़िल करने के लिए चार साल बाद एक टीम के साथ। फिर वहाँ जाके पता चलता है कि PENINSULA एक्चुअली एक डॉग it's dog world बन चुके हैं। एक्चुअली अगर ऐसा घटना घट जाए तो हम लोग वही सोच सकते हैं और क्या सोच सकते हैं। और उन लोग को पता चलता है कि वहाँ पे कुछ ऐसे सर्वाइवर्स भी हैं जो बहुत दिन तक रेस्क्यू के लिए इंतज़ार करते रहे, लेकिन जब कोई नहीं आए तो वो लोग भी अपने आप को इस तरीके से बना लिए कि कैसे इस ज़ॉम्बीज़ का सामना करना है। और वहाँ पे जाके उन लोग को और उनके टीम को फिर सामना करना पड़ता है इस hordes of post apocalyptic zombies का, और इंसानों का भी जो वो लोग बच गए थे, जो लोग चाहते थे कि फिर वो लोग वापस अच्छी दुनिया में जा सके। मतलब आप सोचो कि ऐसे ज़ॉम्बी एपोकैलिप्स से आप बच चुके हैं और आपको पता चला कि और भी कुछ इंसान हैं जो बच गए हैं इस एपोकैलिप्स से, तो आप लोग क्या सोचेंगे कि मतलब क्या करें। मतलब मैं तो मतलब ऐसे ही सोचूंगी कि ऐसी एक दुनिया को बनाए जो कि इस सिचुएशन को फिर से दोबारा ना घटने दे, राइट। लेकिन ये मूवी आपको बिल्कुल ही प्रूव कर सकता है कि आप कितने रॉन्ग हो। इस मूवी में अच्छी तरीके से दर्शाया गया है कि ऐसे एपोकैलिप्स शायद आ भी जाए, लेकिन तब भी इंसान अपना जो इनर्ट प्रॉपर्टी है कभी नहीं छोड़ता है। इस मूवी को मैं एक वन टाइम वॉच मूवी कह सकती हूँ।
From beginning to and. ये आपको कहीं भी कभी भी आपको बोर नहीं करेगा और आपको कभी मजबूर नहीं करेगा कि आप अपने सीट को छोड़ के जाएं, आपको पूरा देखने का मन करेगा। लेकिन एक प्रॉब्लम है, ये अभी कोरियन लैंग्वेज में ही अवेलेबल है, तो अगर आपको इंग्लिश में देखना है तो आप इसके लिए ग्लोबल रिलीज़ के लिए वेट करें, और अगर नहीं देखना है तो फिर आप कोरियन वर्जन में ही देख लें। जनरली मैंने जितने भी साउथ कोरियन मूवी देखे हैं सबका मेकअप बहुत अच्छा रहता है, लेकिन इस मूवी का ज़ॉम्बी का जो मेकअप है एंड गेटअप दिया है उन लोगों ने, मतलब it's a top notch. और इस मूवी का म्यूज़िक जो है वो बहुत ही डिसेंट है, बट इसका एक्शन सीन्स जब मैं देख रही थी तो मुझे लग रहा था कि मैं कोई फास्ट एंड फ्यूरियस मूवी देख रही हूँ जहाँ पे कि विन डीजल ड्राइविंग कर रहे हैं और डायरेक्टर सीट में रोहित शेट्टी को किसी ने बिठा दिया है। मूवी का स्टोरी बहुत अच्छा है और मूवी का जो थ्रिल है इसने हर पॉइंट में उस थ्रिल को मेंटेन किया है। मूवी का प्रोडक्शन क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। बस एक चीज़ जो मुझे मतलब खटकती रही कि चार साल बाद भी जब वो ज़ॉम्बी एपोकैलिप्स दुनिया में गए तो वो ज़ॉम्बी कैसे इतना फ्रेश रह गए और कैसे इतना एक्टिव रह गए, जबकि मुझे लगता है कि चार साल में उन लोग का खाना जो है ख़त्म हो गया होगा और वो लोग का संग मतलब जो नंबर्स है वो लोग कम हो चुके होंगे या फिर इतना एक्टिव नहीं रहना चाहिए। तो यही बात मुझे खटकता है, लेकिन मैंने कभी ज़ॉम्बी एपोकैलिप्स नहीं देखा है और होप करती हूँ कि ना देखना पड़े, तो मुझे इतना पता नहीं है, मतलब मुझे ये नहीं लगा कि ये रियल दिखाया है। तो ओवरऑल जो भी है मूवी मुझे बहुत अच्छा लगा, मूवी का स्टोरी मुझे बहुत अच्छा लगा और ये आप फैमिली के साथ भी बैठ के देख सकते हैं, फैमिली के साथ देखने के लायक मूवी भी है। और मुझे बताइए मूवी देखने के बाद कि आपको कैसा लगा, क्योंकि मुझे पहला पार्ट बहुत अच्छा लगा था तो मैं अपने आप को रोक नहीं पाई ये सेकंड पार्ट देखने के लिए, और जब भी इन लोगों ने रिलीज़ किया तो मैंने बस डाउनलोड कर लिया और देख लिया। तो अगर आपको लगता है कि मैंने अपने वीडियो में कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशन दिए जो आपके काम आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि मैं जो भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आप वो देख सके। Till then take care, be safe and be at home.